कल का दिन इतिहास के पन्नों पर जो है वो दर्ज होगे आपको बता दे कि कल दिवाली से भी जादा दिपावली का जो पर्व है उसकी खुशिया कल देखने को मिली अगर बात करे राजधानी लखनों की तो यहां पर हजरत गंग चौराहे पर लगतार रैलिया निकाली जा र रहे थे शोभायात्रा कर लगतार अपने भगवान प्रभु आराथ श्री राम के प्रती अपनी जो भावना उसको भी प्रकट कर रहे थे लगतार जो आपको बता दे चौराहों पर चौकों पर भंडारे का भी आयोजन किया गया था लोग अपनी अपनी तरह से अपनी प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी ने पहले ही लोगों को कहा था कि हमारे आराध हमारे प्रभुष्री राम आ रहे है तो हर घर में करीबांस दिये भगवान के नाम पर जरूर जला है और लोगों ने कल पूरा का पूरा रात पटाके फोड़े जगा जगा पर निकल के जुलूस निकाले शोभायात्रा निकाली और अपने अपने इस तरह पर राम के प्रान प्रतिस्था को लेकर अपनी अच्छी अच्छी अध्भुत तस्वीरे अयोध्या से निकल कर शामिल हुई सामने आई अगर बात करें बॉलीवूट की इंडस्ट्री की तो बॉलीवूट इंडस्ट्री से भी काफी लोग राम लला की प्रान प्रतिस्था में देखे गया है अगर बात करें रंदी फु मुंबई एयरपोर्ट से निकलते हुए दिखाい दिया और राममन्दिर के लिए वो आएं राममन्दिर की प्राण प्रतिश्था में सामिल हुए मुकेशंबानी की बात करें तो वह साप परिवार प्रान प्रतिष्ठा में शामिल हुए और अपने अपने इस तर पर सब ने बॉलीबूट इंडस्ट्री की बात करें या फिर साउथ इंडस्ट्री की बात करें बिजनेस्मेन की बात करें सब ने अपने अपने इस तर पर राम मंदिर की प्रान प्रतिष्ठा को लेकर अपना रीट्वीट किया अपने अपने तरीके से बात की जैश्री राम के लगतार नारे कल से ही सुनते हुए दिखाई दिये तो जो कल का दिवाली था असल दिवाली कल दिखाई दी कहते भी है कि जब रामलला 14 वर्स का वनवास काट कर अयोध्या नगरी में वापस आये थे तब ल अपने अयोध्या नगरी में अपने भव्य मंदिर में विराजमान हो रहे है तो हम अपने इस तर से अपनी खुशिया मना रहे हैं अपनी दिवाली का बर्व मना रहे हैं तो वो भी काफी अद्भुत था और ऐसी ही तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप भी जुड़े और नए नियूस के साथ मैं अंकिता शुक्ला लख नो धन्यों